एक जंगल में एक बूढ़ी लोमड़ी रहती थी, जिसका नाम चंदा था। एक समय की बात है, लोमड़ी अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढ रही थी, लेकिन उसे कुछ नहीं मिला। वह परेशान हो गई और अपने बच्चों के साथ भूखे प्यासे ही रह गई। चंदा ने सोचा कि किसी अन्य जानवर से मदद मांगनी होगी। उसने अपने दोस्त छिपकली से कहा, क्या तुम मुझे खाना ढूंढने में मदद कर सकती हो? छिपकली ने उसे स्वयं के घर की ओर इशारा किया। चंदा ने छिपकली के घर की ओर जाकर देखा और वहां पर बहुत सारे कीट पतंग थे जो उसे खाना दे सकते थे। वह बच्चों के साथ वहां से खाना ले आई और सबको खिलाया।